नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट परिसर में आयोजित कॉन्स्टिट्यूशन डे की, जो 26 नवंबर को मनाया गया। महामहिम राष्ट्रपति माननीय प्रधानमंत्री जी के भी संबोधन हुए हैं, अलग से मैं चर्चा करूँगा। आज मैं चर्चा कर रहा हूँ honourable chief justice of India Shri D Y Chandrachud साहब ने मार्जिनलाइज्ड वर्ग के रिप्रेजेंटेशन के संबंध में जो उन्होंने ये बात कही उसी की चर्चा मैं आज करना चाहूँगा। उनके भाषण का एक महत्वपूर्ण अंश है it is all the more important that the representation of marginalized communities and women in the judiciary is enhanced. Indian courts have been at the forefront to protect the rights of marginalized and uphold the rule of law. इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही है, चूंकि वर्षों से यह देखा जा रहा है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में और देश के जो 25 ऑनरेबल हाई कोर्ट्स हैं उसमें जो रिप्रेजेंटेशन है S C, S T, O B C, women और माइनॉरिटीज़ का, ये बहुत ही कम है। और ख़ासकर S C, S T, O B C के तो रिप्रेजेंटेशन 1950 ईस्वी से ही अगर देख लिया जाए तो बहुत ही दुखद स्थिति है। और ऐसी परिस्थिति में बार बार आलोचना हो रही है। जब कॉलेजियम सिस्टम नहीं था, कॉलेजियम सिस्टम के पहले जो सिस्टम था जिसमें सरकार की महत्वपूर्ण ज़्यादा भूमिका थी, उस समय भी आरोप लगते रहे। और कॉलेजियम सिस्टम के समय तो और काफ़ी आरोप लग रहे हैं, और विशेषकर उस पर जो आरोप लगते हैं वंशवाद के आरोप लगते हैं, जातिवाद के आरोप लगते हैं। ऐसी परिस्थिति में मुझे लगता है कि जो दो वर्ष से अधिक का कार्यकाल है वर्तमान ऑनरेबल चीफ जस्टिस का, वो बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है, चूँकि कई संबोधन आए हैं अभी कई कार्यक्रमों में, और उन्होंने मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ के रिप्रेजेंटेशन की बात को हर जगह रखा है। लगता है कि उनके मन में ये बात है कि पूरे देश की जो पचासी प्रतिशत आबादी है उनकी भावनाओं को नज़रअंदाज किया जाना देश के हित में नहीं। जुडिशियरी तीनों अंगों में सबसे महत्वपूर्ण है, न केवल रिप्रेजेंटेशन का। जब तक मान लीजिए कि ऑल इंडिया जुडिशल सर्विस भी एक चर्चा में है, ऑल इंडिया जुडिशल सर्विस हो जाता है तब तो मैं समझता हूं कि सब आरोप लगना बंद हो जाएगा।
जैसे आईएएस, आईएफएस, आईपीएस और ग्रुप ए सर्विसेज के अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं, तो वो सवालों के घेरे में नहीं है। अगर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की व्यवस्था हो जाए, वकील कोटा अलग, फ्रेशर्स अलग, तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात होगी और उसमें आरक्षण भी हों जो अन्य सरकारी सेवाओं में हैं, तो ये बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन जब तक ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस पर सहमति नहीं बन पाती है न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका में, तब तक जो कॉलेजियम सिस्टम है उसी को पारदर्शी बनाए जाने की आवश्यकता है। और उस पारदर्शिता में यह अवश्य देखा जाना चाहिए कि उसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग, महिलाओं और अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व को किस तरह से बढ़ाया जाए, ताकि देश की सबसे महत्वपूर्ण न्यायपालिका में जो हायर जुडिशियरी है उस पर किसी भी तरह का आरोप नहीं आए। आने वाले दिनों में चूँकि देश की एकता, अखंडता के लिए और जो संसदीय लोकतंत्र है उसको पूरे तौर पर सफल बनाए जाने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की भूमिका और भी महत्वपूर्ण होगी। चूँकि अब जो धीरे धीरे स्थिति आ रही है, कई राज्यों में राज्यपाल और सरकार के बीच में विवाद चल रहे हैं। कुछ संस्थाएं जैसे निर्वाचन आयोग है, यूजीसी है, आईआईटी है, आईआईएम है, एम्स है, सभी की स्वायत्तता को लेकर विपक्ष सवाल खड़े करता रहता है और ख़ासकर जो अन्य केंद्रीय एजेंसियां हैं उनकी भी भूमिका पर विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है। ऐसी परिस्थिति में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और सभी ऑनरेबल हाई कोर्ट्स की भूमिका आने वाले दिनों में बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। मैं एक भारतीय नागरिक के रूप में अनुरोध करूंगा कि इस कॉन्स्टिट्यूशन डे पे जो 2022 में मनाया गया, जो बातें आई हैं सामने, देश के हित में, देश की एकता अखंडता के हित में और संसदीय लोकतंत्र की सफलता के लिए इस पर उचित कार्रवाई किया जाना आवश्यक है, न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका के द्वारा। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बस टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।